अलो फ्रेंड्स, वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल, राजिस्तान पटवारी एक्जाम 2020 के लिए कम्प्यूटर का कोर्स यहां पे हम डिसकस कर रहे हैं, जिसमें यह सेवन्थ वीडियो है, जिसमें हम बात करेंगे आपे आउटपुट डिवाइस के बारे में, इससे पहले जिसमें हम आउटपुट डिवाइस को यहां पे कम्प्लीट डिसकस करेंगे, जो भी रिमेनिंग थी, उनको यहां पर हम डिसकस करेंगे, पिछले वाल वीडियो में हमने मॉनिटर और प्रिंटर के बारे में डिसकस किया था, यह क्लास नोट्स मैं आपको अपने टेलेगा हम चैनल पे अप्लोड कर देता हूँ, वहां से इनको आप प्राप्त कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम बताना चाहूँगा कि यहां पर हम राश्तन पटवारी के लिए कोर्स डिसकस करेंगे, कम्प्यूटर का कोर्स, हम कम्प्लीट यहां पर डिसकस करेंगे, अगर आपको अभी तरह नहीं पता, तो यहां पर आप में चैनल पर जाके, जो कम्प्लीट कोर्स है, जिसमें 6-7 वीडियो डाल चुका हूँ मैं, उनको देख लीजी, और चैनल को सस्क्राइब कर लीजी, क्योंकि इससे आपको मौनिटर, ठीक है, पहला मौनीटर और सेकंड प्रिंटर यहां पर हम, प्रिंटर को यहां पर हम डिसकस कर चुके, अब यह थर्ड हो गया एक तरिके से प्लॉटर, प्लोटर के बारें में यहां पर हम बात करेंगे, प्ल्लॉटर क्या है? यह भी एक आउट्पुट डिवा इसे जिसका प्रियों कहां करते हैं ड्रॉइंग बनाने में या चितर बनाने में जैसे कि constructions plan मतलब कोई building बनानी है आपको बहुत बड़ी building बनानी है तो उसका जो construction होगा buildings होगा उनका map बनाना है वो design करना है तो वो plotter की साहता से हम कर सकते हैं या फिर कोई भी mechanical, कोई भी वस्तु है, तीक है, उसका blueprint बनाना है आपको, तो ये सारी बनाने के लिए हम plotter का use करते हैं, तो plotter में क्या होता है, इसमें drawing बनाने के लिए आपको pen, pencil, marker, tool, ये सारे given होते हैं उसमें, जिनका use करके हम, जो भी drawings वगिरा हैं, या कोई भी diagram हैं, वो बना सकते हैं, तो आपको इतना ध्यान रखना है, basically plotter एक output devices है, और इसका use कहाँ पर होता है, construction plants वगिरा है, या किसी mechanical वस्तु है, उनका blueprint बनाने में इसका use होता है, मतलब जिस paper पर print निकालते हैं, प्रीनत करते हैं, तो इसकी paper की size है, वह fix होती है, एक limit size होती है, उससे ज्यादा paper का use हम इसमें नहीं कर सकते है, size के paper का, तो यह होते है, size में छोटे होते है, और paper की size भी इनकी छोटी होती है, कौन सा, flat bed plotter में, और दूसरे होता है, drum plotter, जो drum plotter है, वो size में बड़े होते हैं, और इनकी paper की size है, जो pessimist होती है, इसमें एक paper roll का प्रयूग किया जाता है, इसका मतलब है, कि इसमें paper roll का प्रयूग किया जाता है, जितनी paper की need है उतना, यहाँ पर हम use कर सकते हैं, complete roll का इसमें use कर सकते हैं, में size के कोई limitation नहीं है, submit size नहीं है, इसकी submit size एक तरह के सकते हैं, यह दो प्रकार के यहां पर plotter हो गए थे, अब बात करते हैं, next input device के बारे में, जो की है, fourth number की input device हो जाएगी, हमारी speaker, इस speaker है, यह एक, sorry, output device की बात कर रहे हैं, जो speaker है, यह भी एक output device है, क्योंकि इससे हम, कोई output, हम प्राप्त करते हैं, computer से, इस प्रकार के output device में, क्या होता है, computer से प्राप्त output को, आवाज के रूप में सुनाती है, जैसे हमें speaker से क्या करते हैं, हम कोई दौहे नहीं, कोई आवाज है, उसके रूप में हम कुछ सुनाद सुनते हैं जैसे कंप्यूटर में हम सौंग्स चलाएंगे, मूवी चलाएंगे, तो वो क्या है, कंप्यूटर से हम कुछ सुन पा रहे हैं, वो स्पीकर की साहता से हम यहाँ पे सुन पा रहे हैं, तो यह क्या करता है, यह कंप्यूटर से प् CPU से एड़ करने के लिए इसमें क्या होता है एक साउंड कार्ड की ज़र्लत पढ़ती है और इसका प्रियों का होता है गाने सुनने में बातचीत करने में speaker computer में आंत्रिक या बहारी रूप से जुड़ा होता है जैसे computer है हमारा computer वे laptop हो उनमें speakers inbuilt भी होता है मतलब कि उनके अंदर भी speakers होते है या फिर हम बहार से एक्स्ट्रा जो speaker है वो भी हम attach कर सकते है वो भी हम add कर सकते है तो दोनों तरीके से speakers का यूज होता है बहारी या आंत्रिक रूप से दोनों तरीक से speakers यहां पर use कर सकते हैं तो यह था speakers जो कि output device है और यह क्या काम आती है आवाज को आवाज के रूप में सुनने के काम में आती है जो की computer का data है उसको विद्धूत धारा में convert करती है और यह CPU जोडने के लिए इसके लिए sound card की need होती है बिना sound card के हम speakers का use नहीं कर सकते हैं इक तरीके से यह कर सकते हैं इसको जोडने के लिए sound card की need होती है ठीक है और next है यहां पर headphones यह बी एक output device है फिप नंबर की हो जाएगी headphones यह क्या होता है एक output device है जिसमें क्या होता है loud speaker का एक जोड़ा होता है इसमें एक set होता है एक तरीक से headphones आपने देखे तो pair में होता है इसमें क्या होता है loud speaker का एक जोड़ा होता है एक pair होता है इसकी आवाज सिर्फ इसे पहनने वाला वक्ती ही सुनता है अब speaker में जोड़ से बज़ता है तो उसमें आस पास के लोग सुन सकते हैं बट headphone क्या होता है ये एक personal एक इस ठूट آदमी जो पेहनेगा जो इसको यूज करेगा वो ही इसको सुन सकता है और किसी-किसी हेड़फॉन के साथ में माइक भी लगा होता है अब हेड़फॉन काम में क्या आते है हेड़फॉन बेसे करे आवाज सुनने काम में आते है बट किसी-किसी हेड़फॉन में क्या होता है एक्स्ट्रा यहां पर इस तरीके से, एक माईक भी लगा होता है, इन से हम सुन सकते हैं, और यह माईक है एक तरीके से, जिससे हम कुछ बोल भी सकते हैं, तो माईक भी लगा होता है, जिससे आवाज को हम सुनने के साथ साथ बात भी का सकते हैं, तो हम सुन भी सकते हैं, और जो यह headphone से इनका यूज कहां पर होता है जर्णली इनका उपियोग हम कहां करते हैं टेलिफॉन operator है call center है commentator है जो commentary करते हैं यहां पर इनका जर्णली यूज किया जाता है जो कि सुनने के लिए अपन कुछ भी सुनना है या फिर बोलना है दोनों के लिए इनका यूज कर सकते ह headphone है यह यहां पर output device का काम करते है नेक्स्ट है यहां पर projector है जो कि six तरह है टाइप की यहां पर output device है अब projector क्या काम आती है यह भी एक output device है जिसका प्रियोग computer से प्राप सूचना या data को एक बड़ी screen पर देखने के लिए प्रियोग किया जाता है अब projector यहां पर आपने दे projector की साहता से देखते हैं तो आपको क्या होता है अब बहुत ज़्यादा लोगों को कुछ चीज़ दिखा नहीं है computer से तो हम क्या करते हैं projector का यूज़ करते हैं जो कि एक wall पर कहीं भी project करके हम एक साथ दिखा सकते हैं काफी सारे लोगों को जैसे movie देखते हैं तो halls मे movie वग इसकी साहता से बहुत सारे लोग एक समू में बैठ करके कोई परिणाम देख सकते हैं मतलब की computer से जैसे movie चला रहे हैं songs कुछ भी sorry movie या कुछ भी और दिखाएंगे slide होगे न तो वह बहुत सारे लोग देख सकते हैं क्योंकि एक बड़ी screen पे project किया जाता है इसका पर बड़ी screen पर वहाँ पर computer की screen को दिखाया जाता है तो यह प्रोजेक्टर की साहता से दिखाया जाता है यह एक output device है यह आपको यहाँ पर ध्यान रखना है और तो इसमें ज्यादा कुछ है नहीं यहाँ पर question बनने के लिए यह हो सकता है कि project output device है और एक question इससे यहाँ प computer से तो कौन सी output device का use कर सकते हैं तो यहाँ पर projector का यहाँ यहाँ पर use कर सकते हैं करेंगे यह आपको इस तरीके से question बन सकता है यहाँ पर तो यह हो गया है यहाँ पर basically output devices अब हम बात करते हैं input output devices मतलब कुछ devices ऐसी होती है जो input और output दोनों तरीके से काम करते हैं तो उरको ब इसलिकली input output devices क्यालाती है जैसे इसके example क्या हो जाएंगी जैसे इसके example आपको थोड़े एक दो याद रख लेने जो हैं जैसे modem है touch screen है, headset है network card, network card है audio card है, तो यह सारी किया है input output device के example है, touch screen के जैसे मैंने बताया था, कि आप touch करके screen है, touch screen, तो आप उस screen पे output देख भी पारें और touch करके उसमें कुछ input दे भी पारें तो आप output ले भी पारें और दे भी पारें तो input output दोनों का काम करते हैं इसी तरह किसे headset मैंने बताया था, headphone तो headphones क्या है, यहां से आप सुन भी सकते हैं और कुछ हैड़पॉंस ऐसे होते हैं जिनमें आपे माइक लगी होती है तो हम बोल भी सकते हैं मतलब सुन भी पा रहे हैं इंपुट ले भी पा रहे हैं और इंपुट दे भी पा रहे हैं बोल के और इंपुट ले भी पा रहे हम सुन भी रहे हैं तो दोनों काम कर रहे हैं तो यह क्या है? इन्पूट आउट्पूट डिवाइसे हैं जो दोनों काम करती है modem हो गया, touch screen हो गया, headset हो गया, network card हो गया, audio card हो गया यह आपको याद रख लेने हैं इनके नाम क्योंकि ऐसे questions पूछ सकते हैं इसे कॉनसे डिवाइसे जो input आउट्पूट दोनों का काम करती है fax machine है, fax machine भी input आउट्पूट दोनों का काम करती है क्यों कि इसमें document को scan करने के लिए scanner लगा होता है fax machine input और output दोनों का काम करती है तो fax machine भी एक input output device का example है, जिसमें दोनों काम होते है, input भी लेता है और output भी देता है, तो दोनों का ये काम करती है, यहाँ पर fax machine, फिर यहाँ पर input output port, input output port, basically क्या काम आते हैं, जब भी यहाँ पर computer से जो भी extra कोई भी बहार से हैं, जैसे headphones है, speaker है, या फिर mouse, keyboard वगेरा, जो बहार की devices हैं, computer से बहारी रूप से जोडने के लिए, जो input output devices हैं, उनको जोडते हैं, तो किसी device की जड़त होती है, मतलब किसी एक मैध्यम की जड़त होती है, उनकी सायता से हम उनको जोड सकते हैं, जैसे हम ही mouse connect करना है, keyboard connect करना है, तो कैसे connect करेंगे, इसके कोई एक medium होता हैं, उनको बोलते हैं, port, तो उन port की सायता से वहाँ पे, उनको add करते हैं, input output port, जो ये devices होते हैं, जिनको extra बहारी रूप से जोडते हैं, input output devices, जिनको extra बहारी रूप से जोडते हैं, इनको क्या बोलते हैं, peripheral devices बोलते हैं, ऐसी devices, जो ऐसी input output devices, जो बहार से हम उनको add करते हैं computer में जोडते हैं तो इनको बोलते हैं पहली फेरल devices तो इन devices को computers के जोडने के लिए एक medium की आउसकता होती है जिने हम कहते हैं input output port उस port की सायता से हम इनको जोड सकते हैं उसमें connect कर सकते हैं तो computer को चलाने के लिए कुछ आउसक युक्तियों को standard युक्तिया कहा जाता है जैसे keyboard floppy drive hard disk तो कुछ ऐसे devices जोड़ते हैं तो computer को चलाने के लिए आउसक हैं जरूजी है तो उनको क्या बोलते हैं standard युक्तिया उनको standard युक्तिया बोलते हैं मतलब वो computer को चलाने के लिए जरूजी है एक तरीके से mouse हुआ keyboard हुआ keyboard floppy drive हुआ और hard disk हुआ तो यह ऐसी devices हैं जो computer को चलाने के लिए काम में आती हैं जरूजी जरूजी इनको बोलते हैं standard युक्तिया ठीक है तो हमने यहां पे input output devices को complete discuss कर लिया है input output devices को पहले हमने input device discuss किया था यह output device की यहां second video थी जिसमें हमने complete यहां पे अब input और output devices को discuss कर लिया है अब इससे related जो भी questions होंगे वो हम बाद में discuss करेंगे मैं बोल रहा हूँ अभी हम course एक बाद discuss कर लेते हैं फिर हम बाद में क्या करेंगे syllabus complete होने के बाद में हम जो भी mcqs है multiple choice questions है multiple choice questions है इनको हम यहां पर discuss करेंगे खूब बहुत सारे multiple choice questions मैं आपको यहां पर discuss कर वा हुआ दूसरा class notes मैं आपको provide करी रहा हूं सारे जो भी class notes हैं आपको telegram channel पे मिल जाएंगे telegram channel को join कर लिजे उसके link आपको वीडियो के नीचे description box में मिल जाएगी और बस अगर वीडियो अच्छे लगे तो इसको like कर दिया करो यार like करोगी तो आपको पता चलेगा मुझे पता चलेगा कि वीडियो आपको अच्छे लग जी कोई आपके मन में कोई भी question हो जिसका answer आपको नहीं पता हो कुछ पूँचना हो कहीं कुछ problem हो तो वो भी आप comment करके बता सकते हैं पूँच सकते हैं मैं सारे comment को पढ़ता हूँ और सबका reply में आपके करता हूँ ठीक है